नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है शेवम और स्वागत है आप सभी का आज इस नहीं वीडियो में तो बिलकुल आज हम बात करने वाले हैं दि अल्ल न्यू टू थाउजन्ट एंट्वन्टी टू रेनो क्विट के बारे में तो आप कहेंगे all new renoquid दिखने में तो बिल्कुल सेम वैसे ही लग रही है जी वैसे दिखने में बिल्कुल सेम है लेकिन छोटे-छोटे elements में जो change किया गया है वो भी काफी difference रखता है और variant में और कीमत में दोनों में काफी उलट फेर हुई है तो आज हम जिस variant के बात वो है यहाँ पर बिल्कुल हमारे सामने renoquid का RXT और यह है इसका AMT transmission के साथ 1-liter engine option वैसे तो यह गाड़ी competitive करती है मारूती की espresso और alto 800 जैसी गाड़ियों से लेकिन road presence के मामले में यह alto से काफी अच्छी है और space भी आपको काफी अच्छा देती है उसके comparison में और espresso का जो design है वो एक्चली बहुत जल्दी पसंद आता नहीं है लेकिन quit का design जो है वो बहुत easily जो है लोगों को पसंद आ जाता है पर्टिकुलर अगर मैं इस variant की बात करूँ तो यह AMT transmission के साथ आपको 5,61,000 रुपए एक्शोरूम कोस्ट करती है और मैं हूँ इस समय हलद्वानी reno में और यहाँ पर अगर मैं on-road बात करूँ तो यह reno quit AMT transmission के साथ आपको लगभग 6,61,000 रुपए on-road कॉस्ट करती है क्या आपको इस गाड़ी में मिलता है इंटीर में क्या-क्या features और बढ़ गए हैं कैसी है अब overall interior exterior सब की बात करते है तो शुरू as usual गाड़ी के friend से करते हैं वो आपको मिलेगा तीन steps जो है वो इसकी grill के उपर अभी भी continue रखे गए हैं काफी bold सी grill जो है वो लगती है और यहाँ पर थोड़े जो chrome के element है वो भी use किये गए हैं नीचे अगर आप देखेंगे तो यह grill भी काफी अच्छी लगती है बिल्कुल simple जो है वो इसकी skit plate रख लगती है यहाँ पर आपको इसका proper headlamp जो setup है वो देखने के लिए मिलेगा आपको यहाँ पर reflector based hylogen setup ही मिलेगा low beam high beam दोनों के लिए यहाँ पर आपको इसकी DRLs है यहाँ पर strip style जो है DRLs वो आपको दी गई है और यहाँ पर आपको जो turn indicator है वो दिया गया है अब अगर आप गाड़ी की इस side पर आएंगे side profile पर तो यहाँ से आप notice करेंगे जो इस इसमें 14 inches का मिलेगा प्रॉपर अगर मैं tire size आपको बताऊं तो 165 70 radial 14 जो इसका inches है उसको टायर आपको इसमें मिल जाएगा यह side में जो आप देख रहें यह एक SUV थोड़ा सा premium सा touch जो है वो यहाँ पर add कर देती है आपको यहाँ पर fender पर ही turn indicator मिलेगा ORBM के उपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर glossy silver जो है वो combination use किया गया है यह red कलर के साथ जो देखने में कैसा लग रहा है वो आप मेरे को comment section में जरूर बताईएगा पिलर अगर आप देखेंगे तो A पिलर और C पिलर को normal body color रखा गया है लेकिन यहाँ पर जो आप B पिलर देख रहे है यहाँ पर black tape जो है उसका use यहाँ पर किया गया है नीचे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर proper जो एक branding है वो आप कह सकते हैं कि वो की गई यह कोई plastic नहीं है हाला कि sticker ही है लेकिन वन लीटर का आपको इसमें engine option दिया गया है तो उसकी branding यहाँ पर की गई है वैसे क्वेड आपको एक और engine option में भी मिल जाती है आप चाहें तो 0.8 के लिए भी जा सकते हैं अब यहाँ पर अगर आप देखें ground clearance तो वो भी काफी practical है 18 184 mm की ground clearance जो है वो आपको मिल जाती है door handles बिलकुल normal वही यहाँ पर plastic material जो है black, matte black वो यहाँ पर use किया गया है जो चीज इसकी side में आप थोड़ी सी miss करेंगे वो यह यहाँ पर आपने पहले देखा होगा कि variants की जो badging थी वो आती थी अब वो चीज आपको नहीं मिलेगी चा अब इसके अगर आप rare section में आएंगे तो overall जो गाड़ी पीछे से है quid वो कुछ आपको ऐसा look देती है overall profile इसकी पीछे से भी काफी अच्छी लगती है बिलकुल center में यहाँ पर quit की proper branding आपको देखने के लिए मिलेगी रेनो का logo यहाँ पर आपको rare view camera जो है उसकी placement ठीक logo के बीच में दी गई है इसकी quality कैसी है वो अभी मैं आपको अंदर चलते है फिर मैं आपको दिखाऊंगा रेनो की जो proper branding है वो आपको मिलेगी और यह amt transmission है तो यहाँ पर उसकी branding है easy r यानि वहाँ पर आपको इसकी branding है व उसमें आपको इसके जो reflectors है वो मिलेंगे तीन आपको यहाँ पर rare parking जो sensors है वो आपको मिल जाएंगे rare bumper पर और इस bumper को बिल्कुल black रखा गया है normal रखा गया है और यह combination black and red यह भी काफी suit जो है वो इसपे कर रहा है उपर अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो stop lamp मिलेगा को आपका सा spoiler जो है वो आप यहाँ से notice कर सकते है कर्व है और यह काफी look को इसके पीछे का जो look है गाड़ी का उसको काफी enhance कर रहा है stop lamp टेल लेंप अगर देखेंगे तो यहाँ पर पर जो division है वो आपको मिलेगा stop lamp दिया गया है turn indicator जो है वो दिया गया है reverse lamp दिया गया है और यहाँ पर जो side में आप देख रहे है यह light जो है वो जलती हुई काफी जो अच्छी है वो लगती है बूट की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर नीचे actually में आपको कोई request sensor नहीं मिलता या तो आप गाड़ी के अंदर जाकर lever से इसको open कर सकते है या फिर आपको कुछ ऐस चाबी मिलेगी इस variant के साथ एक के उपर आपको proper जो controls है वो central locking के मिलेंगे दूसरी की बिल्कुल simple जो है वो आपको मिल जाती है तो इसको unlock करते हैं एक बाद तो boot को अगर आप unlock करेंगे तो सबसे पहले चीज parcel tray वो आपको यहाँ पर दी गई है उपर अगर आप इसका tail gate देखेंगे तो कुछ भी पार्ट यहाँ पर open नहीं है कुछ भी naked नहीं हाला कि सब metal है लेकिन यह proper covered जो है वो यहाँ पर आपको मिलेगा थोड़ा सा जो uncovered पार है वो आप यहाँ पर देख पाएंगे यह चीज यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यह पार थोड़ा सा uncovered है बाकि अगर आप ऊपर tail gate भी देखेंगे वो भी proper जो covered मिलेगा boot space आपको लगभग 280 liter 279 जो है वो आपको इसमें boot space मिलता है नीचे आपको यहाँ पर जो spare wheel है वो दिया गया है same size है यह भी आपको R14 जो है वही size यहाँ पर आपको मिलेगा और safety triangle tool kit जो है वो भी proper आपकी यहीं पर placed है अब एक बार इसको करते हैं close interior में आपको क्या मिलेग और क्या-क्या changes है अब उसकी बात कर लेते हैं तो सबसे पहले अगर आप देखें interior तो यह है इसका driver side का proper door trim तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कोई controls जो है actual में वो आपको यहाँ पर नहीं दिये जाते power window के वो अंदर ही आपको मिलेंगे as usual जैसे पहले मिलते थे तो यहाँ पर आपको हाथ रखने के साब से प्रापर जो जगा है वो मिलेगी थोड़ा सा यहाँ पर combination आपको देखने के लिए मिलेगा यह उपर जो है वो light gray है और यहाँ पर नीचे आपको black plastic वो मिलेगा सब hard plastic है कुछ इस टाइप से simple आपको black color में ही जो इसके door lever है वो मिल seat की जो height है उसमें आप कोई adjustment नहीं कर सकते normal जो adjustment रहते हैं आगे पीछे के वही आप कर पाएंगे लेकिन जो इसकी seats हैं वो काफी अच्छी लग रही है देखने में अगर आप देखे हाला कि यह सब fabric है कोई leather use नहीं किया जाता लेकिन यह proper red black और यह light gray appolstery जो है वो use की ग लेंगे आपको ORVM के ORVM जो है इसके आप electrically adjust कर सकते हैं लेकिन fold आपको यह manually खुद करने होंगे नीचे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है headlight leveler और यहाँ पर आपके hood open करने के जो knob है वो आपको मिलेगा आपको केवल इसमें यहाँ पर आप B मिलेगा clutch इसमें missing है क्योंकि यह है AMT तो यहाँ पर आप देखेंगे तो कोई आपको gear stick जो है वो नहीं दी जाती यहाँ पर आपको simple जो knob है वो यहाँ पर दी गई है यह कैसे काम करती है अभी मैं आपको वह भी बताता हूँ तो आप चलते हैं अंदर और interior में और क्या है offering में उसकी बात करते हैं तो यह है overall reno quid 1 liter engine option के साथ और यह है इसका AMT variant और उसका अगर आप interior देखें तो overall dashboard जो है वो आपको कुछ ऐसा लगता है यह panel center console जो है यह भी काफी अच्छा लगता है 8 inch की आपको proper इसमें जो touchscreen है वो मिल जाती है यहाँ पर proper काफी bold सी दिखने व bag यानि आपको इस variant में proper जो दो air bag है वो आपको मिलेंगे driver और co driver site के लिए और क्या है offering में अब उसकी बात करते हैं शुरू करते हैं इस steering wheel से तो देखें यहाँ पर कोई controls आपको नहीं दिये जाते ना इस media system से related और ना यहाँ पर जो आप cluster देखने अपने सामने उस से related ले return indicator के controls है वो दिये गए हैं यहाँ side में दोनों ही आप चाहे इधर देख लीजे चाहे यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर AC event की जो shape है वो round रखी गई है और थोड़ा-थोड़ा element जो है वो यहाँ पर finishing के हिसाप से side में use किया गया है लेकिन center में जो आप AC events देख रहे हैं यह बिल्कुल simple है और यहाँ पर कोई element नहीं यह उपर proper जो पैनल है glossy black है इस screen की outline में थोड़ा सा chrome मिलेगा और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं इन elements जो है chrome के वो यहाँ पर भी आपको मिलेंगे यह screen आपको काफी चीजे offer कर देती है segment के हिसाप से थोड़ा सा अच्छा ह आपको offer करती है actual में तो इसमें आप apple carplay android auto वो connectivity भी आपको मिल जाती है तो settings जो है थोड़ी बहुत वो भी आप अपने हिसाप से कर सकते हैं अगर मैं इसकी display setting की बात करूँ तो आप यहाँ पर जो background है वो आप change कर सकते हैं आपको light रखना है या dark brightness आप इसकी low पर shift करेंगे mid पर या आप high भी कर सकते हैं rear view camera on या off जो भी आप यहाँ पर देखेंगे तो वो आप यहाँ पर इसको adjust कर सकते हैं wise command के लिए जो shortcut है वो आपको यहाँ पर दिया गया है connectivity में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते है smartphone, bluetooth devices उनको आप यहाँ पर explore कर सकते हैं system में आप language चेक कर सकते हैं clock और units जो है वो आप कर सकते हैं अगर आप से कुछ ज्यादा गढ़बर हो गया है तो आपको factory settings मिली है आप जाए उसको proper reset कर दीजे सब कुछ refresh हो जाएगा नीचे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो controls है वो आपको power window के लिए मिलेंगे यह driver site के लिए और यह co driver site के लिए यह switch आपको गाड़ी को lock और unlock करने के लिए मिल जाएगा center में hazard light का switch आपको मिलेगा यह blink भी करेगा अगर आपके active है hazard light तो यह जो center में आप देख रहे हैं यह सिर्फ इक दमी है यहाँ पर climate control जो है वो आपको proper setup दिया गया है नौप जो है वो fresh air intake करनी है या नहीं तो उसके लिए आपको यहाँ पर जो switch है lever वो मिल जाएगा नीचे shift होते हैं तो नीचे अगर आप देखेंगे यहाँ पर आपको 12 वोट का power socket जो है वो मिलेगा एक aux आपके हैं पर connect कर पाएंगे USB port जो है वो आपको यहाँ पर मिलेगा थोड़ा storage space है actual में deep है अगर आप यहाँ पर अपना wallet या और भी कोई चीज रखना चाहें sunglasses वगएरा तो वो आप easily रख पाते हैं थोड़ा सा आपको space यहाँ पर मिलेगा तो यहाँ पर अपना ticket वगएरा या कोई आपका document है चोटा मोटा तो वो चीज आप यहाँ पर रख पाएंगे और भी day to day life में रोजाना क्या आप देखेंगे तो उसके इसाब से भी काफी कुछ इसमें समान आप रख पाएंगे तो यह काफी काम आने वाला है आपके और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यह parking lever इसका ब्रेक है parking ब्रेक का lever और यहाँ पर नीचे आपको proper space जो है वो मि मिलेगा और यह तीन आपको पस modes मिल जाएंगे अब यह कैसे काम करेंगे मैं आपको वो बताता हूँ यहाँ पर आपको proper labeling आप देख रहे है आर यानि यह reverse mode में चला जाएगा neutral अभी जिस position में यह है और drive यानि बाकी सब कुछ गाड़ी अपने आप करेगी आपने अगर drive क करिए और यहाँ पर आप देखेंगे यह आपको बीप कर रहा है यहाँ पर लिखा हुआ रहा है डी इंडिकेशन दे रहा है आपको drive की बीप इसले कर रहा है क्योंकि actually अभी गाड़ी जो है वो start नहीं है और अगर मैं इसको reverse mode में डाल दूँगा तो यहाँ पर यह शो करे यह trip A आपको यहाँ पर शो कर रहा है और adjustment के लिए यहाँ आपको point दिया गया यह आप देख पा रहे होंगर तो इस point से आप trip B trip अगर आपकी fuel economy आपको क्या दे रही है और range आपको क्या मिलेगी कितने kilometer और drive हो जाएगी तो वो सारी चीजे जो है वो आपको यहाँ पर शो क का indication दे रहा है low fuel यहाँ पर आपको शो कर रहा है तो यह भी आपको coolant temperature भी और fuel gauge यह भी proper जो setup है वो आपको यहाँ पर digital भी मिल जाएगा अगर मैं staring adjustment की बात करूँ तो देखिए इसमें staring का कोई adjustment आपको नहीं मिलता यानि जिस position में staring अभी है यह सेम इसी position पर रहेगा आप seat की भी height जो है वो भी आप adjust नहीं कर सकते हाँ आप इसे आगे पीछे कर सकते हैं लेकिन वैसे कोई आपको adjustment जो है वो नहीं मिलता अब एक बार seats की बात करी लेते हैं तो seats देखिए काफी मतलब hard है hard कहने का मतलब ऐसा नहीं कि uncomfortable है अच्छी seats है यानि आप आराम से इस पर ब अगर आप थोड़ी बहुत लंबी जरनी भी इसमें करेंगे तो आपके लिए ज्यादा समस्या जो है वो खैर नहीं आपको face करनी पड़ेगी headrest जो है वो आपको इसमें adjustable नहीं मिलते ना आपको front में adjustable मिलेंगे और ना rear में तो यह fixed ही रहेंगे उपर अगर आप देखेंग अगर आप देखेंगे तो इदर वाइजर पर भी आपको कुछ नहीं मिलने वाला सेम नॉर्मल जो है वो आपको दिया गया है लेकिन यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन्स दी गई है अगर आप इसको purchase कर रहे हैं गाड़ी को इसको बाय करेंगे तो यहाँ पर आप देख ल पीछे चलते हैं और पीछे चलने से पहले मैं एड़स्ट कर लेता हूं इन सीट्स को अपने हिसाब से तो यह एक्च्वल में है मेरी अभी driving position तो यहाँ से मुझे visibility भी अच्छी मिलेगी और मैं comfortably जो है वो इसको drive कर भी पाऊंगा तो आप चलते हैं एक बार पीछे और अरे एक मिनट मैं आपको बताना भूल गया मैं आपको पहले जो है इसमें आपको दिखा देता हूं कि इसका जो camera है actual में वो कैसे काम करता है तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यह है actual में इस camera का proper vision अगर आप देख पा रहे हो तो अगर मैं इसका staring move भी करूंगा तो यह जो lines आप देख रहे हैं यह movement नहीं कर रही है और proper जो view है वो actual में आपको ऐसा मिल जाता है और इस segment की गाड़ी इस budget की गाड़ी से आप यही उमीद जो है वो आप लगा सकते हैं तो actual में बुरा नहीं है जिस segment की गाड़ी है उस हिसाब से काफी अच्छा view जो है वो आपको पीछे कर मिल जाएगा यानि quality जो है वो ठीक आपको इसमें मिलेगी शिकायत वाली चीज आपको इसमें नहीं दी गई है आप चलते हैं तो पीछे अगर आप देखें तो यहां पर प्रॉपर जो है वो आपको बैंक सीठ ही यहां पर offer की गई है लेकिन हम दोर से शुरू करते हैं पहले तो दोर पर अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले power window का control जो है वो आपको मिलेगा प्रॉपर यहां पर आपकी जो है ग्रा पर इस material में use किया गया है अब अंदर चलते हैं बैठने के हिसाब से कितना space है और ये seats आपको लगबग कैसा comfort देती है उसकी बात करते हैं तो interior में अगर आप इस गाड़ी के आते हैं तो सबसे पहले तो ये seat है वो already मेरे height के हिसाब से मैंने adjust की थी अब आप उसके बाद जादा ही space आपको खैर इसमें मिलेगा no doubt और यहां पर अगर आप देखें स्पेस ठीक है हम कुछ इतना खास है नहीं यानि अगर कोई बीच में छोटा बच्चा अगर बैठेगा तो उसके लिए तो आराम से बैठा कोई दिक्कत नहीं होगी वैसे अगर आप देखें तो अगर बड़े लोग इसमें अराम से ट्रेवल कर पाएंगे खुले बैठकर तो अगर बीच में कोई तीसरा बड़ा ही एड़्जस्ट होगा पांच अगर बड़ों ने यहां पर ट्रेवल करना होगा तो उनके लिए थोड़ी इसी जो है वो कंजस्टेड में हो जाएगी य यहां पर दी गई है अच्छी चीज क्या है कि अगर आपको कभी ज़्यादा समान वगएरा कैरी करना या कुछ ऐसी प्रॉबलम है तो यहां से आप इस यह जो आप देख रहे हैं यह पर आपको एक बैल्ट दी गई है इसको अगर आप ऊपर को पुल कर लेंगे और यहां स अगर आप इसका यहां से लुक देखें तो वह आपको कुछ ऐसा लगता है हो सकता है शुरू में आपको थोड़ा सा अजीब लगे कि ग्वेर नॉब आपको इसमें है नहीं सिर्फ एक आपको रोटर डाइल दे दिया गया है तो वह चीज आपको थोड़ी सी फील हो सकती ह लेकिन ओवरॉल देखने के हिसाब से गाड़ी जो है वो काफी अच्छी लगती है आप चलते हैं एक बार इसका हुड ओपन करते हैं और इंजन जो आपको इसमें मिलता है वन लीटर का उसकी बात करते हैं तो यहां अगर आप देखें तो यह आपको इसमें मिल जाता है थ थोड़ा सा न्वाइज जो है वो ज्यादा रहती है थोड़ी सी वाइब्रेशन भी फील होती है क्योंकि थ्री सलेंडर उसका रीजन है लेकिन जो इसके पावर फीगर्स हैं वो आप अपनी स्क्रिन पर जो है वो आप देख सकते हैं दूसरी चीच यहां पर आपको कुछ होच पॉच जो है वो इतनी ओवर डन नहीं लगती हां जिस सेग्मेंट की गारी है जिस बजट में आ जाती है उसके हिसाथ से थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग जो है वो आपको मिल जाती है यहां पर आप देख सकते हैं थोड़ा सो ओपन लगता है बूट में भी हमने दे तो नौइस को रिडियूस करने के लिए और हीट के हिसाब से यहां पर जो प्रॉपर आप देख रहे हैं वो इंसुलेशन यानि डैंपिंग मेट्रियल जो है उसका यूज किया गया है यहां पर रहनों ने कोई कॉस्ट कटिंग नहीं की वो काफी अच्छी चीज है अब ए जो थी कि एस्प्रेसो हो या ओल्टो हो उनसे आपको कहीं बहतर कुछ यह गाड़ी ओफर कर देती है तो यह था दोस्तों आप लोग के रहें रेनो क्विट इसका टॉपमूस वेरियंट और यह हैं अगर आप मैनुवल ट्रांस्मिशन के लिए जाते हैं तो वो आपको एम रेनो हलदवानिगा तो वहां से आप अपनी जो भी क्वाइरीज होंगी वो भी आप क्लियर कर सकते हैं तो उमीद करता हूँ कि आपको दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक करिए करिए इस चानल जैनवन मोटर्स को मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में धन्यवाद